देश भर के साथ साथ राजधानी देहरादून में भी चौंतीसवां सड़क सुरक्षा माह मनाया जा रहा है। यह सड़क सुरक्षा माह 14 फरवरी तक चलेगा। इसमें राजधानी पुलिस द्वारा सड़क दुर्घटनाओं में कमी लाने तथा यातायात नियमों के प्रति लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य से स्कूलों, औद्योगिक क्षेत्रों व सार्वजनिक स्थानों में जागरूकता कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। इस दौरान दून पुलिस के द्वारा समाज के हर वर्ग को इस मुहिम के साथ जोड़ने का प्रयास भी किया जा रहा है। इस कार्यक्रम के दौरान आमजन के बीच जाकर उन्हें सड़क सुरक्षा के उपायों को प्राथमिकता देने, लापरवाही से वाहन चलाने तथा यातायात नियमों का पालन न करने के परिणामों के विषय में भी जागरूक किया जा रहा है। साथ ही सड़क दुर्घटना में घायल व्यक्तियों की सहायता के लिए आगे आने के लिए भी प्रेरित किया जा रहा है। local18 से बातचीत में एसएसपी देहरादून अजय सिंह कहते हैं कि एक माह का सड़क सुरक्षा अभियान पूरे देश भर में चल रहा है, जिसमें यातायात नियमों के प्रति जागरूकता सबसे बड़ी प्राथमिकता है। देहरादून में ट्रैफिक पुलिस, सामाजिक संस्थाएँ और कॉलेज स्टूडेंट्स की मदद से जगह जगह सड़कों पर जागरूकता अभियान चलाए जा रहे हैं। सर्दियों में कोहरा अत्यधिक है, ऐसे में तमाम वाहनों पर देहरादून पुलिस रिफ्लेक्टर भी लगा रही है, जिससे कि लाइट पड़ने पर रिफ्लेक्टर आसानी से चमक जाए और एक्सीडेंट होने से बचे। इसे एक माह के इन्फोर्समेंट और जागरूकता ड्राइव के माध्यम से सड़क दुर्घटनाओं में कमी लाना ही उद्देश्य है। इस मुहिम के साथ मित्र पुलिस अलग अलग अभियान भी चला रही है, जिसमें सड़कों पर वॉलेंटियर लोगों को जागरूक कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर सड़क जागरूकता बाइक रैली, शिक्षण संस्थानों में जागरूकता अभियान और शहर भर के थानों में गाड़ी चालकों के निःशुल्क चिकित्सा शिविर लगाकर उनकी स्वास्थ्य जाँच कराई जा रही है। इसका उद्देश्य यातायात नियमों के प्रति आमजन को जागरूक करना है, साथ ही इस बात का एहसास दिलाना है कि उनका व दूसरों का जीवन अमूल्य है। इस बात का सदैव ध्यान रखें कि घर पर कोई अपना उनका इंतजार कर रहा है।
एक माह का सड़क सुरक्षा जो है ये अभियान चल रहा है, जिसमें जागरूकता इसमें सबसे बड़ा फोकस रहता है, जिसमें विभिन्न लोगों को इसमें इन्वॉल्व करके जागरूकता अभियान चलाया जाता है। जो हमारे रैश ड्राइविंग है, ड्रंकन ड्राइविंग है, इस तरह के जो कारणों से जो एक्सीडेंट होते हैं उसको लेकर जागरूक करना, साथ ही साथ ट्रैफिक पुलिस, एनजीओ और अन्य लोगों के साथ मिलकर, क्योंकि आजकल कोहरे का समय तो रिफ्लेक्टर्स जैसे वाहनों पर नहीं होते उस पर लगाना, तरह तरह के स्कूल कॉलेजेस के जो हमारे छात्र हैं उनको भी इस पर जोड़ा गया मुहिम पर। अब देखा यातायात मित्र पुलिस के रूप में छात्रों को, एनसीसी कैडेट्स को भी लगाया गया। तो ये एक माह का पूरा ड्राइव है जो इन्फोर्समेंट के साथ साथ जागरूकता को फोकस करते हुए शहर में चलाया जा रहा है।